हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, बड़ी खुशखबरी के साथ आज मैं बात करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों गवर्नमेंट सरकार ने 10वीं और ITI वाले स्टूडेंटों के लिए भर्ती निकाली है। खासकर जिन स्टूडेंट के पास ITI है वो पूरा वीडियो देखें, क्योंकि उनके लिए बड़ी खुशखबरी है, युवाओं के लिए सीधी भर्ती है और काफ़ी अच्छी पोस्टें हैं। तो दोस्तों, अगर आपने ITI की हुई है और आपके पास ये ट्रेड है और साथ ही आपका सर्टिफिकेट एनसीवीटी और एससीवीटी से रिलेटिव है, तो आप पा सकते हैं परमानेंट नौकरी। तो बड़ी खुशखबरी के साथ मैं फिर से शुरुआत करने वाला हूँ। आपको किसी प्रकार का कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा और साथ ही आपके साथ 10वीं के साथ ITI है, अगर 10वीं के साथ ITI है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर दूं, परमानेंट नौकरी है, सरकारी भर्ती है। आप लोग महिला हो या पुरुष हो, पर आपके पास ट्रेडें हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखिए पूरा वीडियो अंत तक, आखिरकार किस लेवल की भर्ती है। तो दोस्तों, शुरुआत करने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, जो युवा या छात्र या छात्र वर्ग कोई भी छात्र हो, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं, अगर पाने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप हैं, तो हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि जो गवर्नमेंट भर्तियां निकाल रही है उसके बारे में अपडेट सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, काफ़ी अच्छी भर्ती है, देखिएगा नोटिफिकेशन दिखाऊंगा मैं पूरी अपडेट आपको, अंत तक देखिएगा वीडियो, मैं इसकी पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। जैसे कि मैं थोड़ी सी अपडेट मैं यहाँ से दे दूँ, और इसके अंदर आप अगर सरकारी विभाग में नौकरी चाहते हैं, एक युवा हैं, तो आप कर सकते हैं आवेदन। किसी प्रकार का कोई आवेदन शुल्क नहीं होगा। और मैं अब लेके चल रहा हूँ आपको इसके ऑफिशियली जो इसकी संस्था ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, ताकि दोस्तों आप लोग इसके बारे में अच्छे से अपडेट रह सकें। तो दोस्तों, इसमें पोस्टों की बात करें, करीबन 204 के आसपास पोस्टें हैं और काफ़ी अच्छी पोस्टें हैं। और इसमें डिमांड की गई है सिर्फ और सिर्फ ITI officially central state level police requirement. तो दोस्तों, आपको पता होगा कि जूनियर असिस्टेंट और 70 पोस्टें हैं, 117 पोस्टें हैं। इसके अंदर करीबन 14,000 से 50,000 तक आप सैलरी कमा सकते हैं इसमें, अगर आप नौकरी लग जाते हैं तो। इसी दौरान हम आगे बात करें तो दोस्तों एससी एसटी कैटेगरीज की यहाँ पे पोस्ट दी हुई है। अब सबसे अच्छी खुशखबरी ये होगी, अगर आप सोच रहे हैं अभी लॉकडाउन है, लॉकडाउन की वजह से हम आवेदन कहाँ करेंगे, तो दोस्तों आपको बता दें ये 4 अप्रैल से शुरू होगा, 5 मई तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। या तो अपने मोबाइल से भी इसे फिल कर सकते हैं, या फिर आपके पास लैपटॉप कंप्यूटर है तो उससे भी आप आवेदन कर सकते हैं।
कोई ना दोस्तों, लॉकडाउन शायद मई तक या उससे पहले ही ऑन हो जाएगा, यानी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसी दौरान अब हम बात करेंगे क्वालिफिकेशन, जिनके पास हम ITI है, सवाल उन स्टूडेंटों के लिए है जिनके पास ITI है। पोस्टों की संख्या यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने कहा था अगर आप मेल है यानी कि पुरुष है या फिर महिला यानी कि फीमेल है तो आप आवेदन कर सकते हैं। पोस्टों की संख्या 51 पोस्टें टोटल फीमेल यानी महिला की दी हुई है। इसी दौरान पुरुषों की यानी कि मेल की बात करें 119 के आसपास पोस्टें दी हुई है। अब दोस्तों ये देखने के बाद हम आगे बढ़े क्वालिफिकेशन के लिए, तो दोस्तों आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एक बार फिर से रिपीट, रिपीट कर देता हूँ मैं, यहाँ पे आयु सीमा 18 से 38 वर्ष तक के छात्र आवेदन करेंगे। साथ ही इसमें रिज-, जो रिजर्वेशन आप लोगों को दिया जाएगा वो आपके लिए इंक्लूड होगा। इसी दौरान हम बात करें रिजर्वेशन की, 5 वर्ष से 3 वर्ष का रिजर्वेशन होगा आयु सीमा में। अब हम बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात अब हम करें तो इसमें आप लोग देख सकते हैं जूनियर अकाउंटेंट यानी कि जूनियर असिस्टेंट की बात करें तो इसमें आपके पास आर्ट्स से या फिर कम्युनिकेशन जो भी डिग्री या डिप्लोमा है तो आप लगा सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी का। साथ ही स्टेनोग्राफर की सेकंड ग्रेड जो ग्रेड थर्ड है उसकी हम बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं खूब ही काफ़ी अच्छे शब्दों में दिखाई दे रहा है। अगर नहीं दिखाई दे रहा मैं ज़रा सा जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएँ, क्योंकि कई स्टूडेंट बिना सोचे समझे कमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ITI, तो आपकी जो ITI ट्रेड हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपके पास ITI होना ज़रूरी है। अब सवाल कौन सी ट्रेड की है, तो दोस्तों कोई सी भी ट्रेड हो आप इसमें लगा सकते हैं, बस आपको छोड़ना होगा आपके पास आ, किसी प्रकार का कोई सर्टिफिकेट है ITI से रिलेटिव, खासकर कंप्यूटर या इंस्टीट्यूट या मैकेनिकल वगैरह जो भी पोस्ट है आपके पास तो आप इसमें लगा सकते हैं। और आपको आ, इसमें आवेदन करने के बाद ITI के साथ कंप्यूटर ज्ञान यानी कि जो आपकी कंप्यूटर बेसिक की सर्टिफिकेट है वो होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें अप्लाई करेंगे। अब हम बात करें एप्लीकेशन को आवेदन करने के लिए, एप्लीकेशन की फ़ीस की बात करें ज़ीरो रुपये देना होगा, चाहे भले ही वो जनरल कैटेगरी का हो या फिर भले ही ओबीसी कैटेगरी या फिर एससी कैटेगरी का हो, किसी को कोई किसी प्रकार का चार्ज नहीं देना होगा। तो दोस्तों ये इसका विवरण है। अगर आप इसमें आवेदन करें तो आप इसकी ऑनलाइन वेबसाइट पे जाके आवेदन कर सकते हैं। आपको आवेदन करने के लिए आपकी फ़ोटो, सिग्नेचर और आपकी जो सर्टिफिकेट्स हैं उनके number, roll number, passing years थोड़ा ध्यान रखना होगा, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों पूरा विवरण देख सकते हैं और साथ इसके सिलेबस के बारे में भी जान सकते हैं। तो दोस्तों मैं ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा आपका, मैं पूरी अपडेट फिर से रिपीट कर देता हूं। अगर आप नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं पुलिस विभाग की तो ये नौकरी है। सबसे पहले तो आपको बता दें असम में आपकी जॉब लोकेशन होगी और साथ ही आपको बता दें अगर आपने किसी प्रकार का डिप्लोमा, बीए, बीकॉम वगैरह कर रखा है तो जूनियर असिस्टेंट में लगा सकते हैं। साथ ही आपको स्टेनो में लगाना है, स्टेनो सेकंड ग्रेड सेकंड के कर, तो उसमें ITI मांगी गई है। ITI बस आपके पास जो ट्रेड हैं वो ट्रेडें लगा सकते हैं, पर आपको ध्यान रखना होगा कि ITI के साथ आपका सर्टिफिकेट कंप्यूटर से रिलेटिव होना ज़रूरी है, यानी कि आपको कंप्यूटर बेसिक ही कंप्यूटर ज्ञान होना ज़रूरी है, क्योंकि ITI के साथ इसमें कंप्यूटर टाइपिंग मांगी गई है। जो टाइपिंग आपको आती है तो आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये हुई बातें क्लियर। पाँच मई यानी कि पाँच मई चार मई से पहले पहले आप इसे जमा करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर फिर भी आपको किसी प्रकार का सवाल आपके मन में है तो आप कमेंट लिख सकते हैं, आप कमेंट में अच्छी बात पूछ सकते हैं। साथ ही आप अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप एक बार लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही जुड़े रहें। मैं आपके लिए और ढेर सारी भर्तियाँ लेके आऊँगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।